वेलकम तू ब्रिदीज हेर एंड ब्यूटी केर गुड मॉर्निंग फिंट्स आज मैं आप सबों के सामें आई हूँ सिर्फ एक इंपोर्टिन टिप शेयर करने के लिए वो है अपनी हीना को काली कैसे बन पनाना है आप सबों को शिकायत रहती है कि मेंदी लगाने से बाल लाल हो जाएंगे तो आप देख रहे हो मेरे बाल मैं अभी अभी नहा के निकली हूँ कल मैंने शैंपू किया था और एकड़म हर्बल शैंपू अच्छे से शैंपू हुआ उससे बाल एकड़म खुले खुले हो गए बस शैंपू पाउडर को आपको अच्छे से लेना है जो मैं अफ्लों आप लो को देती हूँ इस पाउडर को आप अच्छे से लो और अच्छे से से अपलाई करो और वाश करो और उसके बाद नेक्स दे हिना है तो नेक्स दे हिना आप देखो अभी मेरे 50 percent वाइट हो चुके हैं लेकिन आप लोगों को दिख रहा है देखो मैं अदम क्लोस से दिखा रही हूं आप लोगों को अभी नहा के निकली हूं और मैंने अपनी हीना कैसे बनाई एक तो हीना मेरी हरबल थी जिसमें सिफ आधे मेहंदी थे और आधे हर्ब्स थे चीक है उसके पूरे 30-32 गंटे मैंने लोह की कडाई में भीवो के रहा है आवले के पानी और बीट रूट जूस में मेहंदी अपना बनाया था एक कटोरी में मैंने काला आमला जो मैंने आप लगों से शेयर किया काले आवले की चटनी और स्प्राउटेड मेती वह प्रॉटेड मेती और पूरे काले आवले की चटनी मैंने उसी लोह की कडाई में मिक्स कर दिया और उसके बाद 30-32 गंटा करीब मैंने वह कडाई में रखा और उसके बाद आप देखो कि मेरी मेरे हैर्स देखो यह एक दम ब्लैकेश एफेक्ट आएगा और अगर इसी तरह से आप अपनी हीना को वीकली लगाओगे ना एक दम आपके कलर्स अच्छे रहेंगे और एक तब एक रेडिश एफेक्ट रहेगा वो जो औरेंज कलर होता है ना मेहंदी का देखो वो नी रहेगा देखो मैं अभी अभी जस्ट नहा के निकली हूँ मेरे गीले बाल है बट आपको कहीं औरेंज करके मैंने अच्छे से अपने हाथ से यू ही लगाया है और यह देखो कहीं भी आपको ना ग्रे हैर दिखेंगे ना ओरेंज दिखेंगे क्योंकि अगर वाइट होंगे तो उसमे और जाएंगे पर मैं वीकली लगाती रहती हूं तो मेरे बहुत वाइट नहीं है इसलिए द करीब लोहे की कडाई में रखा और उसमें आमले की का पेस्क भी मैंने डालागा तो आप इसकी चिंता मत करना कि हाथ काले हो जा रहे हैं अगर आप नीबू से हाथ को रगड लोगे और एक दिन में आपके हाथ ये पानी से दूल के वापस नॉमल हो जाएगे तो आप कि य९ह फो अपको सब कुछ क्लियर होगा कि आपको किस तरह से अपनी हीना बनानी है तो इसी तरह से आपने हीना बनाना ओर अच्छे से